हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं कि आपको अपस्टॉक्स पर कोई भी शेयर अगर आप परचेज करते हैं और सेल करते हैं तो आपको कितनी ब्रोकरेज या फिर कितने अदर चार्जेस पे करने पड़ेंगे। ठीक है, तो ये BROKERAGE CALCULATOR आप कैसे निकालोगे? आप किसी भी अपने सर्च इंजन पे जाके upstox brokerage calculator search करेंगे और जो लिस्ट आएगी उसमें सबसे पहले लिंक पे क्लिक करोगे तो ये खुल के आ जाएगा। ठीक है, BROKERAGE CALCULATOR. अब यहाँ पे देखो, सबसे पहले आपको अपनी स्टेट सिलेक्ट कर लेनी है अगर इनमें से कोई है तो। ठीक है, अब हम यहाँ पे बात करें डिलीवरी की, तो आपको अगर ये ऐसा होगा तो आपको डिलीवरी पे इसको सिलेक्ट करना है। यहाँ पर उस शेयर का आप नाम लिखेंगे जो आप जिसकी ब्रोकरेज के बारे में पता करना चाहते हो, हिंदुस्तान यूनिलीवर। ठीक है, अब क्वांटिटी मैं रखता हूँ सिंपल रखने के लिए सब चीज़। एक क्वांटिटी मैंने हिंदुस्तान यूनिलीवर की बाय की, मान लीजिए मैंने बाय की दो हज़ार रुपये पे। तो अब देखिए यहाँ पे ये जो थोड़े बहुत आपको दिख रही है वैल्यू, तो जब हमने खरीदी ना तब आपको ब्रोकरेज तो अपस्टॉक्स ने कुछ भी चार्ज नहीं की। जैसा कि अपस्टॉक्स बोलता है ना कि Equity Delivery के लिए वो कुछ भी नहीं मांगता आपसे, तो वो बिल्कुल सही है, अपस्टॉक्स ने कोई ब्रोकरेज आपसे चार्ज नहीं की। लेकिन, लेकिन अदर चार्जेस देखिए, दो रुपये अदर चार्जेस, ये देखिए यहाँ पे आपकी एसटीटी लगी है दो रुपये की, ट्रांजैक्शन चार्जेस लगे हैं, ठीक है, यहाँ देखिए, और जीएसटी लगा है। क्योंकि हमने अभी छोटी क्वांटिटी में लिया है तो अभी काफ़ी सारी चीज़ें नहीं भी लगी हैं हमको। तो जब हम इसकी क्वांटिटी अगर बढ़ा देंगे तो आपको दिखेगा हमको और भी, जैसे सेबी टर्नओवर फीस भी लगी है, इस हिसाब से हमको ब्रोकरेज अब भी कुछ नहीं देनी पड़ी। क्वांटिटी आप बेशक सौ कर लो, यहाँ पे आपको ब्रोकरेज कुछ नहीं देनी, बस आपको अदर चार्जेस यानी जो कंपलसरी चार्जेस हैं जैसे सिक्योरिटी ट्रांजैक्शन टैक्स या फिर कमोडिटी ट्रांजैक्शन टैक्स, ठीक है, इस तरीके से आपको बाय पे लगता है। ठीक है, अब हम इसको फिर से सिंपल कर लेते हैं। मान लीजिए आपने शेयर परचेज किया और आपने शेयर को सेल किया बाईस सौ रुपये में, ठीक है, यानी कितने का प्रॉफिट बनना चाहिए, टू हंड्रेड रुपीज़ का, लेकिन बन कितने का रहा है, वन नाइन्टी फाइव का। ये क्यों? इसमें आपको सिक्योरिटी ट्रांजैक्शन टैक्स हमने इंक्लूड करा था, तो वो आपको लग, इतना देना पड़ेगा फोर रुपीज़ ट्वेंटी पैसा। इसके अलावा जीएसटी आपको देना पड़ेगा, ठीक है, और ट्रांजैक्शन चार्जेस होते हैं, ये सब मिला के आपको अदर चार्जेस क्या है हमने माइनस कर दिए, मतलब टू हंड्रेड जो प्रॉफिट था उसमें से अदर चार्जेस जब आप माइनस करोगे तो नेट पी एंड एल आएगा। अब समझते हैं ब्रेक इवन क्या होता है। ब्रेक इवन का मतलब है जिस प्राइस पे आपने शेयर खरीदा उसका जो ब्रेक इवन यहाँ पे शो करेगा, अगर आपने उस शेयर के प्राइस प्लस ब्रेक इवन इस प्राइस पे आपने सेल किया तो आपको ना प्रॉफिट होगा ना लॉस होगा। समझते हैं एग्जांपल से। देखिए।
2000 का हमने खरीद लिया, ठीक है, ब्रेक इवन बता रहा है चार रुपये, यानी मैं अगर इस शेयर को ना चार रुपये पंद्रह पैसे से कम वैल्यू पे इसको बेचूंगा, जैसे मैं बेचूंगा जीरो जीरो थ्री, ठीक है, दो हज़ार तीन रुपये में मैंने बेचा तो मेरे को नेट पी एंड एल आएगा एक रुपये चौदह पैसे घाटे का। लेकिन अगर मैंने इस शेयर को दो हज़ार चार पॉइंट एक पाँच पैसे पे बेचा तो मुझे almost zero net P and L आया, ना मेरे को प्रॉफिट हुआ ना मेरे को लॉस हुआ। तो ये हमको बताता है ब्रेक इवन, जिस प्राइस पे आपने खरीदा प्लस ब्रेक इवन, जो प्राइस बना इस पर अगर आप बेचते हो तो आपको ना प्रॉफिट होगा ना लॉस होगा। अगर आपको प्रॉफिट करना है तो आपको हमेशा ब्रेक इवन से ऊपर बेचना है, ताकि आपको जो अदर चार्जेस है ना इसकी वजह से लॉस ना हो। तो मान लीजिए आपने बेचा होता 2004 में, तो आप बोलोगे यार चार रुपये का तो मेरे को प्रॉफिट होना चाहिए, लेकिन नहीं, अदर चार्जेस भी तो कटेंगे ना, तो आपको नेट पी एंड एल लॉस होगा। तो इसलिए ब्रेक इवन आपको बताता है कि इतना रुपया तो आप कमाओ इस पे कम से कम, तब आप बेचो। अगर आप इससे ज़्यादा पे बेचोगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, अगर आप दो हज़ार दस रुपये पे भी बेचोगे तो कोई कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि इसमें से अदर चार्जेस डिडक्ट होने के बाद भी आपके पास हाथ में प्रॉफिट बचेगा। Ten minus four is something around six, okay. और हाँ फ्रेंड्स, एक इंपॉर्टेंट चीज़ और, ये आपको जो दिखा रहा है ना, जो आपने जब सेल किया तो आपको ये पाँच रुपये प्रॉफिट तो दिखा रहा है, लेकिन ये यहाँ पे ना एक चीज़ है जो ये एक्सक्लूड कर रहा है, जिसको हम कहते हैं डीपी चार्जेस, यानी डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट चार्जेस। तो वो करीब करीब जब आप किसी शेयर को अपने डीमैट अकाउंट में से सेल करते हो ना, तो आपको डीपी चार्जेस पे करना पड़ता है। वो होता है अराउंड अट्ठारह बीस रुपये के अराउंड होता है, तो जीएसटी भी इंक्लूडेड होता है, तो बीस इक्कीस रुपये के आसपास आपको टोटल पड़ता है। चाहे आप एक शेयर बेचो चाहे आप जितने मर्जी शेयर बेचो, तो आपको वो डीपी चार्ज पे करना पड़ेगा। अभी हमको क्या बता रहे हैं यहाँ पे कि आपको नेट पी एंड एल पाँच का है, लेकिन असल में आपको नेट पी एंड एल पाँच का नहीं है। आपको हम इक्कीस रुपये मान लेते हैं, इक्कीस रुपये आपको वो देना पड़ेगा, उसमें से हमने पाँच कमा लिया फाइव पॉइंट एट, तो भी आपको भी पंद्रह रुपये का लॉस हो रहा है। समझा बात मेरी? क्योंकि ये डीपी चार्जेस को ये हमको नहीं बता रहा है। लेकिन अगर आपने यहाँ पे सपोज थर्टी कमाए होते, ठीक है, इस प्राइस में, ठीक है, तो हमको नेट पी एंड एल पच्चीस दिखा रहा है, लेकिन असल में पच्चीस नहीं है, असल में पच्चीस माइनस इक्कीस दैट इज़ चार रुपये, बिकॉज ये हमको यहाँ पे डीपी चार्जेस के बारे में कुछ नहीं बता रहा। डीपी चार्जेस देने पड़ते हैं आपको, चाहे आप एक शेयर बेचो चाहे सौ शेयर बेचो, ठीक है, बीस इक्कीस रुपये डीपी चार्ज लगता है। आप ये चीज़ हमेशा ध्यान रखिएगा। आज के लिए बस इतना ही। I hope you enjoyed watching this video. Thanks a lot.